तो फ्रेंड्स अभी तक हमने बहुत सारे क्वेश्चंस देख लिए GEOTECHNICAL ENGINEERING के अंदर। उम्मीद करता हूं कि आप सारे क्वेश्चन अपनी नोट डाउन कर रहे होंगे और उसका जो बेस्ट सॉल्यूशन पॉसिबल है वो मैं यहाँ पर देने की ट्राई करता हूँ, तो वो भी आप मेंटेन कर रहे होगे अपनी जगह पर, और जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी कॉन्सेप्ट बताता हूँ उसको अलग से नोट डाउन करते हुए। तो अभी तक बहुत सारे क्वेश्चन देख लिए, अब हम देखते हैं आगे दूसरे नए क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स बात करें अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है, यहाँ पर लोगों ने इससे कई अलग अलग तरीके से आंसर दिए, ठीक है। अब देखते हैं इसका करेक्ट अप्रोच क्या बनता है। हाउएवर लोगों ने अलग अलग अप्रोच से आंसर दिए, बट सभी का आंसर सेम आया। क्वेश्चन का क्या है, क्वेश्चन में लिखा हुआ है एट ए construction site, जैसा कि आपको दिख रहा है, at a construction site a contractor plans to make, a contractor plans to make, क्या प्लान करता है एक कॉन्ट्रैक्टर जो है वो प्लान करता है बनाने का excavation as shown in figure, जैसा कि आपको फिगर में दिख रहा है एक्सकेवेशन बनाने का, ये है उसका प्रपोज एक्सकेवेशन, और साथ साथ में क्या है रिवर का एलिवेशन भी गिवन है, ठीक है। The water level in adjacent river is at an elevation of twenty metre, twenty metre पर ये एलिवेशन पर है, ठीक है। वाटर का एलिवेशन ट्वेंटी मीटर पर है जैसा कि आपको दिख रहा है। Unit weight of water is ten kilo newton per metre cube. The factor of safety against sand boiling for the propose excavation is, ठीक है। चलो अब यहाँ पर मैं दुनिया भर के अप्रोच की बात करने वाला हूँ, लोगों ने किस किस तरीके से अप्रोच से आंसर दिया है। हाउएवर सबका आंसर एक ही आ रहा है, बाकी वो अलग बात है कि उनका अप्रोच डिफरेंस है। अब किसका सही है किसका गलत है ये आप डिसाइड करना, और मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दे दूंगा कि मेरे अकॉर्डिंग क्या सही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सभी ने क्या किया पता है, इतना तो सब लोग एग्री करते हैं, F O S is equal to downward force downward force divide by upward, इतना तो सभी लोग अग्री करते हैं, ठीक है। डाउनवर्ड डिवाइड बाय अपवर्ड इतना तो सभी लोग अग्री करते हैं। बट इसके जो रेडीमेड फॉर्मूला है ना, इसके जो रेडीमेड फॉर्मूला इसके जो रेडीमेड फॉर्मूला है उसके अंदर थोड़ा प्रॉब्लम है। एक अप्रोच मैंने देखा जो लोगों ने, यानी कि बहुत सारे टीचर्स ने भी ये बताया है, gamma saturated multiply by capital H divide by gamma W multiply by H W, ठीक है। अब मेरा ये अप्रोच नहीं है भाई, मैं पहले ही बोल दूं। एक अप्रोच मैंने देखा उसमें गामा सैचुरेटेड जो है वो बताया गया कि गामा सैचुरेटेड आपको यहाँ पर बीस ट्वेंटी किलोन्यूटन गिवन है तो ट्वेंटी, और जब एच लेने की बारी आई, जब एच कंसिडर करने की बारी आई तो इसमें एक्सकेवेशन डेप्थ को यहाँ तक ही कंसिडर किया, यानी वाटर लेवल के कॉरस्पॉन्डिंग, तो ये इसको एच मान लिया गया, कैपिटल एच को। तो ये फिर क्या हो गया, मल्टीप्लाई बाय टेन हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई बाय टेन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर यूनिट वेट ऑफ वाटर इन्होंने खुद ने ही कहा कि टेन लेना है तो टेन ले लिया। मल्टीप्लाई बाय एच डब्ल्यू जब लेने की बारी आई, एच डब्ल्यू लेने की बारी आई तो एच डब्ल्यू तो आपको यहाँ पर दिख ही रहा है, एच डब्ल्यू आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। ये कितना है एच डब्ल्यू, तो इसको हम ले लेंगे ट्वेंटी, इसको हम ले लेंगे ट्वेंटी।
तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी गया, टेन टेन गया, तो आंसर will be one. ये एक अप्रोच हुआ, ठीक है। इस फॉर्मूला के बेसिस पर आंसर वन आ गया। एक दूसरा अप्रोच मैंने देखा, एक दूसरा मैंने अप्रोच देखा, उसमें ये सॉल्व किया गया है, ठीक है। F O S is equal to gamma submerge multiply by H divide by gamma W multiply by small h, ठीक है। एक मिनट में देख लूँ यार, मैंने रिकॉर्डिंग स्टार्ट किया है, ओके रिकॉर्डिंग स्टार्ट है। तो ये मैं बोल रहा था F O S is equal to gamma submerge multiply by capital H divide by gamma W multiply by. अब ये इसमें कंसिडर किस तरीके से किया गया है, ट्वेंटी माइनस टेन, ठीक है ना, ऑब्वियस बात है gamma saturated minus gamma W को गामा सबमर्ज बोलते हैं, मल्टीप्लाई बाय, जब एच लेने की बारी आई, जब एच लेने की बारी आई तो उसको भी क्या कंसिडर किया, टेन ही कंसिडर किया इसको भी। और ये आई ई एस मास्टर का अप्रोच है भाई, आई ई एस मास्टर का अप्रोच है, मैं खुल के बोल रहा हूँ। आई ई एस मास्टर ने अप्रोच ने ये टेन लिया, इसको टेन लिया, जैसा कि इसको यहाँ पर कंसिडर किया ना टेन, ठीक है, इसको टेन लिया, divide by divide by gamma W, इसको टेन लिया, ऑब्वियस बात है गामा डब्ल्यू तो रहेगा टेन, और जब स्मॉल एच लेने की बारी है तो इसको भी टेन ले, इसको भी टेन ले लिया। इसको कहाँ से कंसिडर किया भाई, तो ये कंसिडर पता नहीं कहाँ से किया, पर इसको भी टेन लिया हुआ है, इसको भी टेन लिया हुआ है, ठीक है, यानी स्मॉल एच को भी टेन लिया, और इन्होंने बोला कि ऊपर भी दो बार दस है, नीचे भी दस है, आंसर वन है। बकवास अप्रोच मुझे लगा है, मतलब कोई खास बात नहीं है इसमें, ठीक है, कोई खास बात नहीं है, पता नहीं क्या ही लॉजिक से इन्होंने टेन और वगैरह ले लिया। But now my my approach, मेरा सही बताऊं तो ये मेरा अप्रोच है, ये मेरा अप्रोच है। F O S is equal to F O S is equal to gamma submerge multiply by capital H divide by gamma W multiply H W. ये मेरा अप्रोच है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ठीक है। ये अप्रोच में मैं क्या कंसिडर करता हूँ, ये अप्रोच में मैं कंसिडर करता हूँ कि सबमर्ज डेंसिटी अपनी टोटल एक्सकेवेशन के साथ, सबमर्ज डेंसिटी अपने टोटल एक्सकेवेशन के साथ नीचे की तरफ है, ठीक है। यानी कि मैं ये कंसिडर करता हूँ एक्सकेवेशन की हाइट भी यहाँ पर मैं कंसिडर करूंगा, बट यहाँ पर जनरली क्या होता है, ये कंसिडर किया जाता है, जनरली क्या होता है, ये कंसिडर किया जाता है। तो यहाँ पर एक अलग से ये भी प्रॉब्लम आएगा, ये भी प्रॉब्लम आएगा, मतलब यहाँ पर हम ट्वेंटी लेंगे या ट्वेंटी नहीं लेंगे, यहाँ पर ट्वेंटी लेंगे या ट्वेंटी नहीं लेंगे। तो जनरली मेरे हिसाब से तो नहीं लेना चाहिए, मेरे हिसाब से तो नहीं लेना चाहिए, टेन ही लेना चाहिए। तो यहाँ पर टेन ही लिया जाएगा क्योंकि ये इतना है जो बाकी है, ठीक है। ऑब्वियस बात है ना, ये पानी के अंदर डूबा हुआ है, ठीक है, तो ये सबमर्ज ही कहलाएगा इतना पोर्शन। तो इसके ये इतना पोर्शन सबमर्ज है तो इतनी हाइट कितनी है, दस मीटर की, इतनी हाइट कितनी है, दस मीटर की। यहाँ पर गामा सबमर्ज में हम लिखेंगे ट्वेंटी माइनस टेन, Divide by gamma W यहाँ पर कितना है टेन, इन्होंने खुद ने बोला गामा डब्ल्यू। और और ये जो वाटर एलिवेशन है, ये जो वाटर एलिवेशन है, ये वाटर एलिवेशन कितनी हाइट पर है, ये वाटर एलिवेशन टेन मीटर की हाइट पर है। ये वाटर एलिवेशन कितनी हाइट पर है, टेन मीटर की हाइट पर है। तो ये Reasoning मेरा है, ये मेरा अपना पर्सनल Reasoning है और जिससे मैं ये ये क्वेश्चन सॉल्व किया। तो यहाँ पर मैं लूँगा दस, टेन टेन यहाँ से कैंसिल होगा, ये बचेगा आपका टेन और ये भी टेन निकल जाएगा, आंसर will be one. तो ये अब मेरा Reasoning है कि मैंने इसको अपने एच डब्ल्यू लिया और इसको मैंने कैपिटल एच लिया, ठीक है। आप कोई भी हिसाब से कर सकते हो यार, ये ऑब्वियस बात है, थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन ही माना जाएगा। कैसा क्वेश्चन माना जाएगा, कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन ही माना जाएगा। इसके अलावा किसी ने, मैंने देखा कि आईसी वाला अप्रोच भी लगाया, आईसी, ठीक है, एफओएस जो आईसी वाला फॉर्मूला है वो भी लगाया। हाउएवर मेरे हिसाब से ये अप्रोच बेस्ट है, बाकी आपकी मर्जी यार। गामा सैचुरेटेड वाला भी मुझे सही नहीं लगा यार, गामा सैचुरेटेड कैसा ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर गामा सबमर्ज ही लिया जाए, चलो कोई बात नहीं। गामा सैचुरेटेड में इसलिए बोल रहा हूँ कि एक जो काफ़ी पॉपुलर सर है उन्होंने गामा सैचुरेटेड से सॉल्व किया है, जिसके मैं काफ़ी अगेंस्ट हूँ। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। तो क्लियर ऑल ड्राइंग करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ, ठीक है, क्लियर ऑल ड्राइंग करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। इसका आंसर तो आपको पता चल ही गया होगा, वन ही होगा, इसका आंसर वन ही होगा, चाहे कोई भी अप्रोच से सॉल्व करो। तो दोस्तों दोस्तों अगला क्वेश्चन है, the seepage occurring through an earthen dam is represented by a flow net comprising of ten equipotential drop, ten equipotential drop and twenty flow channels, N F हमारा ट्वेंटी है। आगे क्या कहना चाहते हैं भाई, आगे क्या कहना चाहते हैं, आगे ये कहना चाहते हैं कि the coefficient of permeability is three M M per minute, three M M per minute. चलो ये भी हो गया। At the at the head loss of five metre, head loss small h कितना है, पाँच मीटर का है, ठीक है। हेड लॉस हमारा कितना है, पाँच मीटर का है। हेड लॉस पाँच मीटर का है, यानी स्मॉल एच will be पाँच मीटर। करना क्या है, क्यू आपको निकालना है, क्यू आपको निकालना है centimetre cube per second. Simple formula है, Q is equal to K H multiply by N F divide by N D, ठीक है, यही फॉर्मूला है, N F divide by N D वाला ही फॉर्मूला है। नाउ के हमारे पास है थ्री एम एम पर मिनट, इसको थोड़ा कन्वर्ट कर ले दोस्तों, इसको थोड़ा कन्वर्ट कर लेते हैं, ये हो जाएगा three multiply by ten S to minus three divide by sixty, तो ये मीटर पर सेकंड में आ गया, ठीक है। So Q is equal to Q is equal to Three multiply by ten to minus three divide by sixty, ये हमारा के हो गया। एच हमारा कितना है, पाँच मीटर गिवन है, एन एफ हमारे पास ट्वेंटी गिवन है, एन डी हमारे पास टेन गिवन है। तो जीरो जीरो गया, बाकी का जो बचा। अभी यहाँ पर गेम बहुत गेम में बहुत मजा आने वाला है, थोड़ा ध्यान से देखना गेम को, थोड़ा ध्यान से देखना, गेम में बहुत मजा आने वाला है कि अभी यूनिट कन्वर्जन भी बाकी है। क्या बाकी है? यूनिट कन्वर्जन भी बाकी है। और ये क्या यूनिट बनेगा ये आपको सोचना है कि ये जो हम मल्टीप्लीकेशन करके जो यूनिट लाएंगे वो क्या बनेगा। So three multiply by ten to minus three करता हूँ और डिवाइड बाई सिक्सटी करता हूँ और multiply by five multiply by two करता हूँ, तो मेरा आंसर आ रहा है five multiply by ten to minus four, five multiply by ten to minus four. ये आंसर जो है वो मीटर किसके अंदर है? ये आंसर जो है वो मीटर स्क्वायर के अंदर है, ठीक है, मीटर स्क्वायर पर सेंटी पर सेकंड, ठीक है। मीटर क्यों मीटर स्क्वायर पर सेकंड में? क्योंकि देखो यार ये तो यूनिटलेस चीज है, N F divide by N D unitless चीज है, ये आपका मीटर के अंदर है, ये आपका मीटर पर सेकंड के अंदर है, तो मल्टीप्लीकेशन कर लो ना, मीटर स्क्वायर पर सेकंड ही तो आएगा। अब यहाँ पर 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 क्या लिखा है, per metre length. Per metre length का मतलब एक मीटर की लेंथ में ये कितना होगा, तो एक मीटर की लेंथ डाल देते इसको, एक मीटर की लेंथ में वन मीटर मल्टीप्लाई कर, एक मीटर की पर मीटर, ठीक है, यानी हर एक मीटर में कितना होगा, हर एक मीटर में कितना होगा, ठीक है। तो मैं इसको ऐसा कर लेता हूँ, ठीक है। पर मीटर मतलब आप पर मीटर लिखो, नीचे मीटर लिखो, ऊपर मीटर लिखो, बात एक ही है, ठीक है। पर मीटर मतलब नीचे वन लिखो, ऊपर वन लिखो, तो आपका ये पर मीटर हो जाएगा। तो पर मीटर है तो मैं एक जो पर मीटर है वो लेंथ को मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो पूरा मेरा मीटर क्यूब पर सेकंड में आंसर आ जाएगा, मीटर क्यूब पर सेकंड में आ जाएगा ना। चलो, तो अब मैंने वन मीटर मल्टीप्लाई किया तो भी तो ये क्या रहेगा, ten five multiply by ten to minus four metre cube per second. और ये जो वैल्यू है ये पर मीटर यानी एक मीटर के लिए, एक मीटर मल्टीप्लाई किया ना तो ये एक मीटर के लिए है ना, तो ये एक मीटर के लिए हो गया। बात एक ही हुई, बात दोस्तों यहाँ पर एक ही हुई, ठीक है, यानी कि मीटर स्क्वायर पर सेकंड ही आ जाएगा। Now we know that one centimetre is equal to ten to minus two metre, ठीक है, ये हम सभी को पता है, हम सभी को पता है। Now what is about what is about one centimetre cube? One centimetre is equal to ten to minus six metre cube, ten to minus six metre cube. तो ten to minus six करने के लिए, यहाँ पर ten to minus six करने के लिए मुझे फाइव मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करना पड़ेगा, तब जाकर मैं लिख सकता हूँ ना ten to minus six metre cube per second per metre, ठीक है दोस्तों। तो अब यहाँ पर देखो यार, ऊपर की चीज़ें मैं मिटा रहा हूँ, उसको और थोड़ा क्लियर बना रहा हूँ, ऊपर की जो चीज़ है उसको मिटा रहा हूँ और क्लियर बना रहा हूँ। अब यहाँ से मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ से मैं इसको ऊपर ले जा रहा हूँ, ठीक है। तो इसी को मैं क्या लिख सकता हूँ, five hundred Five hundred. Ten raise to minus six metre cube तो क्या होता है, सेंटीमीटर क्यूब होता है, तो centimetre cube per second per metre, यही तो मांगा है। अरे यही तो मांगा है, फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर क्यूब है ना, centimetre cube per second per metre length, वही तो आ गया। So here the correct answer will be five hundred. दो मार्क्स का क्वेश्चन था GATE two thousand sixteen afternoon session के अंदर। तो ये वाला फॉर्मूला जो है इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए, K H is equal to N F divide by N D के ऊपर दुनिया भर के क्वेश्चन पूछे गए, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए, आपको भी करने चाहिए। अगर आपने नहीं किया इस क्वेश्चन के फॉर्मूला को या इस फॉर्मूला के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन नहीं किए तो आपको करने चाहिए। और ये काफी अच्छा था यूनिट कन्वर्जन के अंदर, आपको उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया तो वीडियो को एक बार रिवाइंड करके देख लो, तो आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा कि यहाँ से मैं यहाँ पर कैसे गया, ठीक है, ये वाले स्टेप से ये वाले स्टेप पर कैसे गया। चलो दोस्तों अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी मैंने इसके सिमिलर ही रखा है, जानबूझ के मैंने इसके सिमिलर रखा है ताकि आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर हो। अगला क्वेश्चन है, a sheet pile has embedment depth of twelve meter in a homogeneous soil stratum. The coefficient of permeability K is equal to ten raised to minus six meter per second. Difference in the water level between sheet pile is H is equal to four meter. The flow net constructed, the flow net is constructed with five number of flow lines. देखो दोस्तों यहाँ पर अगर आपको N F निकालना है, यानी कि नंबर ऑफ फ्लो चैनल्स निकालना है, तो number of flow lines, number of flow lines minus one करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? Number of flow lines minus one करना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर आपको एन डी निकालना है, एन डी, तो नंबर ऑफ, यानी कि ये क्या है, नंबर ऑफ इक्विपोटेंशियल ड्रॉप, तो यहाँ पर होगा number of number of equipotential line, equipotential line minus one, ठीक है। नंबर ऑफ फ्लो चैनल ये नंबर ऑफ लाइन से कैसे रिलेट करता है, नंबर ऑफ इक्विपोटेंशियल ड्रॉप ये नंबर ऑफ इक्विपोटेंशियल लाइन से कैसे रिलेट करता है, सिर्फ और सिर्फ माइनस वन कर देना है, ठीक है। ये सेम नहीं है, flow lines and number of flow channels are not same, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। नहीं पता, देखो यार इसका सीधा जुगाड़ ये है कि ये मान लो कि यहाँ पर एक है, ये एक फ्लो लाइन हो गई, ठीक है, और ये मान लो कि दूसरी फ्लो लाइन हो गई, ये एक फ्लो लाइन हो गई, दूसरी फ्लो लाइन, ठीक है। और टोटल देखने जाए तो अगर यहाँ से मैं कैलकुलेट करूँ, यहाँ से मैं कैलकुलेट करूँ तो ये एक दो तीन फ्लो लाइन हो गई, but number of flow channel कितने बन रहे हैं, वन और टू ही तो बन रहे हैं। इसी तरीके से नंबर ऑफ इक्विपोटेंशियल ड्रॉप में भी तो यही कैलकुलेशन होगा।
इसी वजह से यहाँ पर नंबर ऑफ लाइन या number of flow lines minus one करेंगे तब जाकर हमें नंबर ऑफ फ्लो चैनल्स मिलेगा। Similarly number of equipotential line minus one करेंगे तब जाकर हमें नंबर ऑफ इक्विपोटेंशियल ड्रॉप मिलेगा। चलो तो फिर इसका सिंप्लीफिकेशन कर लेते हैं, कितनी नंबर ऑफ फ्लो लाइन्स है इसको अभी कैलकुलेट कर लेते हैं। नंबर ऑफ फ्लो लाइन्स की बात की गई है तो ये क्या बोले, इलेवन नंबर ऑफ नहीं five number of flow lines, तो five number of flow lines है तो फाइव माइनस वन फोर हो जाएगा। और एन डी हमारे पास इलेवन है तो इलेवन यानी कि number of equipotential line eleven है, जैसा कि यहाँ पर लिखा है eleven number of equipotential line, तो इलेवन माइनस वन ये हो जाएगा टेन। चलो बहुत बढ़िया। तो Q is equal to K H N F divide by N D, यही तो करना है। यहाँ पर भी वही है game, centimetre cube per second per metre, तो यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट लगाएंगे, सिंपल है। यहाँ पर एक बार मैंने आपको समझा ही दिया। तो ये दोस्तों हो जाएगा ten raise to minus six multiply by H हमारा कितना है four, multiply by N F हमारा कितना है फोर, और एन डी हमारा टेन है। ठीक है, अब ये ten raise to minus six को मैं डायरेक्टली क्या मान लूँ, ten raise to minus six को मैं सेंटीमीटर क्यूब मान लूँ ना, per metre, centimetre cube per second per metre में कंसिडर कर लेता हूँ, जैसा कि मैंने इससे पहले वाला आपको समझा दिया यूनिट कन्वर्जन, वैसा ही यहाँ पर भी है। चलो ये हो गया। अब यानी मतलब ये centimetre cube per second per metre लगा रहा हूँ तो ये इसको मिटा दो, ten raise to minus six वैसे ही है, यानी कि सिक्सटीन डिवाइड बाय टेन यानी कि one point six centimetre cube per second per metre is correct answer. तो यहाँ पर न्यूमेरिकल आंसर टाइप का क्वेश्चन था, तो अगर यहाँ पर आप वन पॉइंट सिक्स रखोगे तब जाकर आपको सही एक मार्क मिलेगा। ये वन मार्क क्वेश्चन था, GATE two thousand seventeen afternoon session के अंदर पूछा गया। मतलब आपको समझ में आ गया यार, रिपीटेशन होता है GATE के अंदर, GATE के अंदर रिपीटेशन होता है, बट वो कॉन्सेप्ट थोड़ा प्लस माइनस करके पूछते हैं। और ये अभी नहीं भाई, ये पहले से ही, चाहे दो हज़ार बीस हो, इक्कीस हो, चाहे उन्नीस हो, चाहे दो हज़ार सोलह सत्रह हो, चाहे दो हज़ार ग्यारह बारह हो, पहले से even two thousand two and two thousand three के पेपर में भी कुछ ना कुछ सिमिलरिटी मिलेगी। तो concept will always repeated but the question will change, question will definitely change, और उसके अंदर थोड़ा बहुत प्लस माइनस देखने को मिलेगा। So one point six is correct answer for this particular question. उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे और हम जल्दी से इस सेशन को ख़त्म कर देंगे, यानी कि GEOTECHNICAL की पूरी सीरीज को ख़त्म कर देंगे। अब धीरे धीरे थोड़े लंबे लेक्चर देना स्टार्ट करेंगे ताकि ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस हो पाए। ठीक है, तो इसी के साथ इस सेशन को एंड करते हैं। Thank you.